दुनिया भर के बाजारों से है आज कमजोरी के संकेत। अमेरिका की तरफ से ट्रेड वॉर बढ़ाने का डर, ये है सता रहा है आज एशियाई बाजारों को। तो बड़ा सवाल है कि क्या कमजोर शुरुआत होने के बाद हम रिकवर होंगे या और फिसलेंगे? लेंगे इस सवाल का जवाब। Share bazaar लाइव में आप सबका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं अनिल सिंघवी।
नमस्कार, मैं हूं दीपाली राणा। और अमेरिका की ओर से बयान आया है डोनाल्ड ट्रंप की ओर से कि वो चाइना के लगभग 200 बिलियन डॉलर के और ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिन पर ड्यूटी लगा सकते हैं। अगस्त एंड से ड्यूटी लगेगी और इस खबर के बाद मूड बिगड़ा एशियाई बाजारों का, यूएस फ्यूचर्स का, क्योंकि ज्यादातर एशियाई बाजार लुढ़के हुए हैं। हैंगसेंग 500 अंक टूटा हुआ है और एसजीएक्स Nifty भी अब 10,900 के नजदीक ट्रेड कर रहा है। डाउ फ्यूचर्स अगर आप देखेंगे तो वहां भी 1% के आसपास की कमजोरी है। ब्रेंट का अपडेट फटाफट आपको बताएं तो $78 के नीचे ट्रेड करा है। खबरें हैं कि ईरान पर जो सैंक्शंस लगी हैं उसमें थोड़ी रियायत मिल सकती है, लेकिन घरेलू स्तर पर नतीजों पर नजर रहेगी और नजर रहेगी टीसीएस पर, जिसके नतीजे कल बाजार बंद होने के बाद आए हैं और नंबर्स अनुमान से बेहतर रहे हैं। चीनी स्टॉक्स ये भी फोकस में रहेंगे क्योंकि 3% सेस लगाने पर आज ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की बैठक है। तो ये कुछ अहम संकेत आज की ओपनिंग से पहले, लेकिन फोकस तो अनिल जी अमेरिका और चीन पर ही रहेगा क्योंकि जो ट्रेड वॉर की चिंता है वो फिर से बढ़ गई है।
इसमें कोई डाउट नहीं कि ये जो ट्रेड वॉर की खबर आई है ये थोड़ी सी अप्रत्याशित है, इसका अंदाजा नहीं था बाजारों को। और दूसरी बात है कि जिस तरह की ड्यूटी लगाने की वो बात कर रहे हैं दीपाली, वो बहुत बड़ी है।
पहले से कई गुना ज्यादा है, इनफैक्ट 34 बाद हाँ अरब डॉलर के
34 अरब डॉलर की पहले लगाई थी और अब 200 अरब डॉलर की बात करें तो ये अमाउंट छोटा नहीं है, बेहद बड़ा अमाउंट है और इससे हमें थोड़ा डरना होगा। ऐसा नहीं कि आप इसे नज़रअंदाज कर सकते हैं कि चलिए हमारी जेब में बहुत पैसा है, शेयर खरीदेंगे तो दाम कैसे घटेंगे, ये वैसा मामला नहीं है। लेकिन इसके साथ ही एक और बात अहम है जो ध्यान में रखनी है, इसका फैसला 23 अगस्त को होगा और आज से लेकर 23 अगस्त के बीच में करीबन आपके पास 1.25 महीना है, राइट?
वो तो ये कंफ्यूजन क्रिएट करेगा, असमंजस
मतलब सिचुएशन सुधर भी सकती है। ये इमीडिएट इफेक्ट से होता तो बाजारों का रिएक्शन कुछ और होता, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये नहीं हो सकता है, क्योंकि ट्रम्प साहब ने एक बार करके बता दिया कि मैं कर सकता हूं, सिर्फ बोलता नहीं।
और होता तो दोबारा भी कर सकते हैं।
हाँ, तो आज वैसा वाला हाल है कि जो बोला वो करके भी दिखाया कुछ हद तक। तो हमें डरना भी है और ज़रूरत से ज़्यादा नहीं डरना है, ये भी है, सतर्क रहना है और थोड़ा डरना है।
सतर्क रहना है मतलब।
तो कोई डाउट नहीं है कि आज जिस तरह का ये ट्वीट आया, पहले पता नहीं था, अचानक से आया।
अनएक्सपेक्टेड था
दूसरा, तुरंत नहीं हो रहा है, ये पॉजिटिव है। तीसरा, इसके होने की संभावना है, ये नेगेटिव है। तो कुल मिलाकर ग्लोबल मार्केट से आपको सावधान रहना है। और कच्चे तेल में भी आज जो $78 के आसपास फिर से थोड़ा सा नीचे आया है, उसके पीछे कारण वही है कि ट्रेड वॉर की चिंताओं के चलते थोड़ा सा कच्चा तेल नरम हुआ है। तो आज मेरे लिए दुनिया भर के बाजारों से तीन संकेत हैं। पहला, एशिया की शुरुआत जो कमजोरी के साथ हुई है।
बिल्कुल।
दूसरा, कच्चा तेल थोड़ा सा नीचे है। और तीसरा, रुपए की शुरुआत पे मैं नजर रखूंगा कि आज मैं करेंसी मार्केट में किस तरह की शुरुआत होते हुए देखता हूं, वो तीसरा संकेत होगा, क्योंकि कल हमने 11 पैसे की कमजोरी ऑलरेडी देख ली, 68.83 पर हम जाकर बंद हुए हैं। तो ये तीन संकेत मेरे लिए है और इससे मुझे थोड़ा सावधान रहना है।
ठीक है, तो फिर जो ओवरऑल संकेत है वो आपने किस किस कैटेगरी में रखे हैं?
ग्लोबल तो नेगेटिव है, इसमें कोई डाउट नहीं है। नहीं तो पहले तो रात को मैं सोचा था, मैच देखते देखते डाउ देखा तो मैंने कहा चलो ठीक है, लगता है कल 11,000 की तैयारी करनी चाहिए, और हमने कुछ तैयारी करके भी रखी, लेकिन अब ठीक है, उसे थोड़ी देर के लिए Hold करेंगे, बट अल्टीमेटली होगा कभी न कभी, तो ऐसी बात नहीं है।
कर भी ली थी। हाँ।
FIs के संकेत पॉजिटिव साइड पर हैं, पॉजिटिव साइड पर है बड़े दिनों बाद, हाँ पॉजिटिव साइड पर है।
अच्छा।
और FNO के संकेत हैं न्यूट्रल, घरेलू फंड के भी न्यूट्रल हैं और FNO के भी न्यूट्रल है। सेंटिमेंट चूंकि इस तरह के माहौल में थोड़ा सा सावधानी भरा है, वो ध्यान में आपको रखना है। और ट्रेंड कहीं कोई नेगेटिव नहीं है, ट्रेंड पॉजिटिव है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, Nifty पर भी और बैंक Nifty पर भी।
तो इस आज के जो संकेत आप बता रहे हैं, मतलब मुझे तो कंफ्यूजन हो रहा है, कहीं न्यूट्रल है, कहीं कॉशियस है, कहीं पॉजिटिव है, तो इंटरेस्टिंग होगी अब आज का सेशन भी। लेकिन सबसे पहले तो ये बताइए फिर किन संकेतों के दम पर कैसी शुरुआत हो सकती है, शुरुआत के बाद करना क्या चाहिए?
आज के संकेतों में चार चीज़ों पर नजर रखनी, ट्रेड वॉर और ग्लोबल मार्केट्स हम डिस्कस कर चुके हैं, रुपये हम डिस्कस कर चुके हैं। चौथा एक और बड़ा इंटरेस्टिंग संकेत है दीपाली, वो है पुट कॉल रेशियो।
वो है, अच्छा, वहाँ क्या हुआ है?
हाँ, ये वायदा कारोबार के आंकड़ों में विस्तार से डिस्कस करूंगा, लेकिन ये हायर साइड पर आया है जो एक सावधानी का संकेत दे रहा है। आइए पहले मैं आपको लेवल्स बता दूं। 10,900 Nifty पर और बैंक Nifty पर 26,800 निर्णायक लेवल है।
अच्छा,
10,900 से 50 पॉइंट हम ऊपर बंद हुए हैं और 26,800 से 100 पॉइंट ऊपर बंद हुए हैं। तो एक अच्छी बात आपके लिए है कि आपके लिए निर्णायक लेवल थोड़ा नीचे की तरफ आ रहा है, तो बहुत डरने घबराने की जरूरत नहीं है। अगर 50 पॉइंट आप Nifty पे कमजोर खुल भी जाएं तब भी आप निर्णायक लेवल के आसपास या ऊपर रहेंगे। 100 पॉइंट बैंक Nifty पर नीचे खुल भी जाएं तब भी आप निर्णायक लेवल के आसपास या ऊपर रहेंगे। तो आपके लिए निर्णायक लेवल थोड़ा ऊपर की तरफ आ गया, तो इसके ऊपर जब तक आप हैं निश्चित होकर ये मानकर चलें आप तेजी के मार्केट में ही हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
ठीक है, ठीक है,
आइए रेंज बता दूं, 10,850 11,000, ये 150 पॉइंट की रेंज है Nifty के लिए। और बहुत छोटी रेंज लेना चाहूँ तो 10,875 10,950 होती है दीपाली, ये 75 पॉइंट की रेंज है, 10,875 10,950।
अच्छा,
और थोड़ी सी बड़ी रेंज लेनी है तो 10,850 11,000, ये हो गई Nifty की रेंज।
11,000,
बैंक Nifty पर 26,750 27,000, ये 250 पॉइंट की रेंज है बैंक Nifty पर आज के लिए। अब एक इंटरेस्टिंग चीज जो दिख रही है बतानी जरूरी है। Nifty पर 10,850 से लेकर 10,900, ये 50 पॉइंट की रेंज बेहद बेहद मजबूत सपोर्ट है। कैसे देखिए, पहली बात तो 10,900 निर्णायक लेवल है, वो सपोर्ट हो गया। 10,875 कल का लो है, उसे आप आसानी से तोड़ेंगे नहीं। और 10,850 परसों की क्लोजिंग का लेवल है। तो ये तीन लेवल आपके इतने मजबूत सपोर्ट के तौर पर आ रहे हैं कि ये ग्लोबल मार्केट्स के कोहराम के बावजूद आप इस रेंज को आसानी से नहीं तोड़ेंगे।
ठीक है,
ये एक अच्छा संकेत है आपके लिए। और क्यों सपोर्ट आ रहे हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। अब आइए बैंक Nifty पर।
बैंक Nifty पर वैसे ही 26,600 से 26,750 ये बहुत मजबूत सपोर्ट है। 26,750 कल 26,775 का लो था, परसों का क्लोजिंग 26,750 था, तो ये बहुत मजबूत है। और 26,600 आपको याद है ना, इसी हफ्ते और शुक्रवार को हम दो बार उस लेवल को पार करने की कोशिश कर रहे थे, 2 दिन तक लगातार 26,400 26,600 की रेंज में बाजार रहा, तो
उसी में रेंज में है। और तब आपने कहा भी था 26,600 पार हुआ तो तेजी की होगी दमदार।
एग्जैक्टली जबरदस्त तेजी दिखेगी, राइट।
वो दिखी भी।
तो अब वो लेवल आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा, है ना। तो 26,600 26,750 बैंक Nifty पर बेहद मजबूत सपोर्ट है, इतना आसानी से तोड़ेंगे।
ठीक है।
ये बताना इसलिए जरूरी ताकि आपको पता रहे कि कमजोर होंगे तो भी कहां तक जा सकते हैं और कहां हम सपोर्ट लेंगे, ये क्लियर हो गया।
कितना जा सकते हैं।
अब आपको स्टॉप लॉस दे देता हूं। क्लोजिंग बेसिस पर 10,850 के नीचे Nifty बंद हो तो ही आपको तनाव लेना है, भले ही 100 पॉइंट नीचे, लेकिन तेजी के मार्केट में 11,000 की Nifty पर 1% तो बनता ही है, 100 पॉइंट बड़ी बात नहीं होती, राइट।
ठीक है। बिल्कुल।
26,750 बैंक Nifty है वो क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस या तेजी की पोजीशन कम करने का। यहाँ भी मैं एक चीज कहूंगा दीपाली, ये तेजी की पोजीशन कम करने के लेवल है, खत्म करने के नहीं है।
बताइए। अच्छा, मतलब बाकी तेजी की पोजीशन तो हल्की कर लें।
ऐसा नहीं कि जीरो करके चले जाए, हाँ हल्की कर लें। अगर आप कमजोर ट्रेडर हैं, थोड़े ऊपर के लेवल पे खरीदारी होगी तो थोड़ा कम कर लेना है बस। अब आइए मैं वो सावधानी वाला संकेत बता दूं आपको, वो है पुट कॉल रेशियो 1.66।
बताइए। अच्छा, हाँ, आपने बताया कि वो हायर साइड पर आया है।
आमतौर पर 1.65 के ऊपर पुट कॉल रेशियो निकलते ही थोड़ा सा बाजार क्या कहते हैं इसको, ओवरबोट हो जाता है, यानी कि कमजोर ट्रेडर्स ने जरूरत से ज़्यादा तेजी की पोजीशन बना ली है और वो कल भी बनाई होगी। जाहिर सी बात है, जिस तरह से 2-3 दिनों से बाजार इतने मजबूत हो रहे हैं, डाउ फ्यूचर्स ऊपर थे, तो गलत भी नहीं था। ये तो किसी को पता नहीं कि ट्रम्प साहब ट्वीट कर देंगे, है ना।
अचानक से।
तो ऐसी सिचुएशन में ये ओवरबॉट पोजीशन कम होने का और कमजोर ट्रेडर को सिस्टम से बाहर निकालने का बाजार का अपना तरीका है, वजह अलग होती है हर बार।
ठीक है।
लेकिन और एक कॉम्बिनेशन जो होता है ना वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो ये है दीपाली कि हायर पुट कॉल रेशियो जो थोड़े अलार्मिंग लेवल पर है, plus highest open interest put या कॉल में किसी एक लेवल पर, ये कॉम्बिनेशन बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ मिला लीजिए आप विक्स को। अब ये तीन कॉम्बिनेशन जो है ना आज बड़े डेडली हैं।
अच्छा।
विक्स लोअर लेवल पर है 12.5 के आसपास, जो नीचे, यहाँ से वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, कम नहीं होगी।
अच्छा।
Point number 1।
ठीक है,
Put call ratio higher side पर है जो ओवरबोर्ड बता रहा है। और तीसरा हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपका कॉल्स में 11,000 के लेवल पर है। तो ये तीनों कॉम्बिनेशन ऐसा है जहां पर डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए और बाजार को रुकना चाहिए।
रुक सकते हैं,
तो बाजार रुकेगा इन लेवल पर। और कल भी हम यही बात कर रहे थे कि 11,000 एकदम से होगा नहीं होगा, और वो आज देखिए भले खबर की वजह से हो, अगर आज खबर नहीं भी होती और आप बिलीव नहीं करेगी, कल जब क्लोजिंग हुआ तब मैं माइंड मेकअप करके बैठा था कि कल सुबह की मेरी कमेंट्री में मोस्टली ये चीज़ आएगी कि 11,000 के आसपास बेचे अगर मिले तो वो परफेक्ट कॉम्बिनेशन होगा।
आसानी से पार नहीं होगा, तब भी अटक सकते थे।
लेकिन वो चलिए आज वैसे ही गैप से खुल रहा है। आइए अब आज का ट्रेड दे देता हूँ मैं आपको।
11,000 के स्टॉप लॉस से Nifty को शॉर्ट करना है, बड़े गैप से खुल जाए और आपको कम छोटा स्टॉप लॉस लगाना है तो कल के हाई का लगा लीजिएगा, फिर वो हो जाएगा आपका 10,960 का।
ठीक है,
सेफ स्टॉप लॉस 11,000 का, देखिए जहां पर आपकी रिस्क नहीं है स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की, वो 11,000 है। 10,900, 10,875, 10,850, ये तीन लेवल बन सकते हैं। अब जरूरी नहीं कि तीसरा लेवल आए ही आए 10,850, लेकिन आप कहाँ खुलते हैं ये अहमियत वाली बात होगी। तो मेरा ये मानना है 10,900 पहला टारगेट है जिसके लिए शॉर्ट करना है, बाद में देखते हैं क्या होता है। खरीदना चाहें तो बेहद स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ आप 10,850 से 10,900 की रेंज में खरीदें। और दीपाली इसमें भी एक चीज़ कहूँगा, एक साथ ना खरीदें, 10,900, 10,875, 10,850 तीन टुकड़ों में खरीदेंगे तो बेहतर है, क्योंकि तीन सपोर्ट है, तीन में से कौन सा सपोर्ट लेगा Nifty वो देखना जरूरी है।
बताइए। अच्छा अच्छा, तीन लेवल है, 10,850, 10,975 और 10,900।
875 एग्जैक्टली, तो इस रेंज में खरीदना है।
ठीक है,
10,800 आपका स्टॉप लॉस होगा 10,900 के टारगेट के लिए, या ज़्यादा से ज़्यादा 10,950 तक के टारगेट और ऊपर आ सकते हैं अगर मजबूती बन गई तो। बैंक Nifty शॉर्ट करना है, 27,000 का स्टॉप लॉस है आपका। गैप से खुल जाए तो स्टॉप लॉस कल के हाई का 26,960 का ही लगा लीजिए।
ठीक है।
अगर गैप से खुल जाए 40 पॉइंट भी और एक्स्ट्रा क्यों देने, लेकिन डीप और सेफ स्टॉप लॉस 27,000 है। 26,800, 26,750 दो लेवल है। तनाव मुझे तब होगा जब 26,750 के नीचे ट्रेड करें। खरीदना है हाई रिस्क ट्रेडर्स के लिए 26,750 पर बैंक Nifty, 26,600 150 पॉइंट दूर आएगा स्टॉप लॉस। एक्चुअली वही बात वही है, 26,600 से 26,750 खरीदने की रेंज है। इस रेंज में जहां आपको मौका मिले खरीदिए 26,900 के टारगेट के लिए। पुट कॉल रेशियो मैंने बताई दिया आपको और विक्स बताई दिया कि हायर साइड पर पुट कॉल रेशियो है, लोअर साइड पर विक्स है। नेगेटिव साइड पर फार्मा शेयरों पे थोड़ा दबाव हो सकता है ग्लोबल माहौल की वजह से, और वैसे भी लोकल मार्केट में फार्मा चलने के बाद अब थोड़े से सुस्ती के कंसोलिडेशन के मूड में। मेटल्स थोड़े नेगेटिव हो सकते हैं। पॉजिटिव IT हो सकता है, मैं बहुत पॉजिटिव तो नहीं हूँ, लेकिन हाँ IT में थोड़ी तेजी बन सकती है शायद। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के शेयर ठीक लग रहे हैं मुझे। अगर करेंसी आज ज़्यादा कमज़ोर नहीं हुई ना, अगर करेंसी स्टेबल रह गई तो OMC के शेयर थोड़े और चल सकते हैं, यहाँ से भाग सकते हैं, ये मुझे नजर आ रहा है
तो फार्मा स्टॉक्स पर फोकस रहेगा। कल भी थोड़े से सुस्त हुए थे, लेकिन FIS DIS के संकेत, आपने DIS के संकेत न्यूट्रल साइड पर रखे हैं और FIS के पॉजिटिव।
जी। हाँ, यही तो इंटरेस्टिंग है,
ऐसा क्यों? क्योंकि DIS की ओर से तो खरीदारी हुई है, भले ही चाहे क्वांटम ज्यादा ना हो, बट है तो पॉजिटिव, इसलिए न्यूट्रल है।
करेक्ट, इसीलिए, हाँ इसीलिए न्यूट्रल है।
मतलब 200-300 करोड़ की खरीदारी मायने नहीं रखती है, उनको इग्नोर करें।
300 करोड़ ना, 200-300 बड़ा चाहिए हमें, तो 200-300 करोड़ कम है।
<laughs> एटलीस्ट 700-800
हाँ 500 करोड़ से तो ज़्यादा होना चाहिए क्वालिफाई करने के लिए।
ऊपर होना चाहिए।
ये तो मतलब वो कहते हैं ना कि आपने बाहर ही ऊपर रेस कर दी, तो अब इससे नीचे खरीदेंगे तो लगेगा कि ठीक है चलते फिरते थोड़ा डाल दिया पैसा वैसा, मतलब सीरियसली पैसा नहीं डाला।
हाँ, तो रिएक्ट। और FIS के पॉजिटिव क्यों रखे?
FIS के पॉजिटिव के पीछे दो रीजन है दीपाली। एक तो ये कि कैश मार्केट में बिकवाली कम हो गई है, 20 करोड़ नहीं के बराबर है, ठीक है ना। दूसरा, इंडेक्स फ्यूचर्स दबाकर खरीदे उन्होंने, 1771 करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स उन्होंने खरीदे और 295 करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स खरीदे।
स्टॉक फ्यूचर्स खरीदे।
हालांकि स्टॉक्स में ओपन इंटरेस्ट घटा है, थोड़ा सा, तो शॉर्ट कवरिंग हुई है। इंडेक्स में शॉर्ट कवरिंग भी हुई है और फ्रेश खरीदारी भी हुई है, तो इसलिए डेटा ये मुझे पॉजिटिव साइड पर नजर आ रहे हैं और ये पॉजिटिव साइड के डेटा वाकई में बेहद काम आने वाले हैं।
तो ये संकेत हैं FISDIS की ओर से। अब F&O के डेटा की बात कर लेते हैं। आपने 10,900 Nifty पर अहम सपोर्ट बताया, तो बताइए इंपॉर्टेंट सपोर्ट क्यों है डेटा को देखते हुए?
10,900 इसलिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है दीपाली कि 10,900 के पुट में है 21 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट और कॉल्स में है 25 लाख शेयरों का, तो लगभग बराबरी का मैं मानता हूँ। आज थोड़ा कॉल्स में बढ़ जाएगा हो सकता है। तो 10,900 के नज़दीक आने पर ये रस्साकशी वाला लेवल होगा। तेजी करने वाले चाहेंगे कि इसके ऊपर रहे, मंदी करने वाले चाहेंगे कि इसके नीचे धकेलें बाजार को, ठीक है ना, वो इंपॉर्टेंट है।
इसके नीचे आ जाए,
11,000 पार क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि 37 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है वहां पर, जो सबसे ज़्यादा है। 10,800 पर 40 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है पुट में, जो एक बड़ा सिग्निफिकेंट है। और दूसरा ये है कि 10,800 के कॉल में अभी भी 31 लाख शेयर। एक्चुअली मैं आज ना मंदी ज़्यादा नहीं होगी जितनी एशिया में दिख रही है, उसका रीजन बताऊं मैं आपको, और वो भी डेटा में देखिए, ये आज के वायदा कारोबार के डेटा बेहद इंटरेस्टिंग है जो हर एक ट्रेडर को समझनी चाहिए। तेजी क्यों नहीं होगी वो मैंने आपको बता दिया, put call ratio, low VIX, ठीक है, हायर पुट कॉल रेशियो और हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कॉल का, ये तीनों जो कॉम्बिनेशन है वो ये बता रहा है कि मैं 11,000 पार नहीं करने दूंगा।
ठीक है, कॉम्बिनेशन है
बहुत मंदी नहीं होगी, उसका भी बहुत इंटरेस्टिंग रीजन है।
वो क्या है?
देखिए 10,800 के कॉल में 31 लाख शेयर का ओपन इंटरेस्ट है और आप वहां से 150 पॉइंट ऊपर हैं कल की क्लोजिंग पे।
अच्छा, कल की क्लोजिंग,
तो जो मंदी करने वाले ट्रेडर्स हैं उनकी हालत तो बड़ी ख़राब है। उनको तो ऐसा लग रहा है कि आज ट्रम्प साहब हमारे लिए भगवान बन गए हैं एक ट्वीट से। अब आप देखिए डाउ के फ्यूचर्स जो 300 नीचे थे 150 रह गए। मैं बार बार यही चीज़ कह रहा हूँ कि आज से नहीं लागू हो रहा, 23 अगस्त को डिसीजन होगा। हम पहले खाली देखते हैं कि ट्वीट आया है, अब वो ट्वीट का भी इफेक्ट जैसे जैसे लोगों को समझ में आ रहा है, आप देखिए कैसे डाउ फ्यूचर्स में रिकवरी आ रही है। तो मंदी अगर होगी तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो शॉर्ट काटने के लिए भी तैयार बैठे हैं। अगर 10,800 वाला कोई 10,800 वाला ट्रेडर जिसने पुट बेचा हुआ है, ठीक है, माफ़ कीजिए, जिसने कॉल बेचा हुआ है 31 लाख शेयर, उनके लिए तो गोल्डन चांस है कि उन्हें गैप से मिल जाए 50-75 पॉइंट।
तो इसीलिए सपोर्ट आएगी,
तो बाजार ऐसे ओबलाइज नहीं करता किसी को, आप चाहे तेजी वाले ट्रेडर हो चाहे मंदी वाले, इसलिए बहुत मंदी भी नहीं होगी। ऐसा एकदम मूड भी खराब नहीं कर लेना कि 200 अरब डॉलर की लगा रहे हैं ड्यूटी प्रोडक्ट्स पे तो कुछ ऐसा बहुत पहाड़ टूट जाएगा। ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। आज इस लिहाज से दीपाली दोनों तरफ ट्रेडिंग के मौके होंगे। रस्साकशी वाला मामला है, ये दिख रहा है Nifty पर। और आप देखिए Nifty में कल 11 लाख शेयर जो ओपन इंटरेस्ट में जुड़े हैं, ये थोड़े कमजोर ट्रेडर हैं। तो सुबह सुबह क्या होगा, दो चीजें होंगी, जहां खुलेंगे वहीं पर थोड़ी देर वॉल्यूम होगा। जिन लोगों ने कल ये तेजी की पोजीशन बनाई है वो थोड़ा डर के मारे धीरे धीरे अपनी खत्म करेंगे, और जिन लोगों ने मंदी की पोजीशन बनाकर अभी तक खड़े हैं वो अपनी मंदी की पोजीशन काटने की कोशिश करेंगे।
ऊपर जाने पे मुनाफा वसूली करेंगे।
तो दोनों तरह के ट्रेडर एक्टिव होंगे। सुबह सुबह भारी वॉल्यूम इसलिए आपको दिखेगा। ये बात हुई Nifty की।
बैंक
अब आइए बैंक Nifty. 2.5 लाख शेयर कल जुड़े हैं बैंक Nifty के ओपन इंटरेस्ट में। प्रीमियम तो है नहीं, डिस्काउंट है, लेकिन 40 पॉइंट से घटकर 12 पॉइंट पर आया है, तो थोड़ी शॉर्ट कवरिंग हुई है, ये चीज़ साफ दिख रही है।
बैंक Nifty के लिए बेहद साफ है, देखिए 26,700 से 26,800 परफेक्ट सपोर्ट जोन है, इसीलिए मैंने 26,750 26,800 दिया।
ठीक है।
क्यों है? 15 लाख शेयर हैं वहां पर पुट में, 26,700 और 26,800 मिलाकर, तो ये आसानी से टूटेगा नहीं। 27,000 के पार आप जाएंगे नहीं। उसकी रीजन बता दूं, क्योंकि 26,900 और 27,000 के बीच में 13 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है इस 100 पॉइंट की रेंज में, तो ये बाजार आपको बढ़ने भी नहीं देगा। तो जहां खुलेंगे वहां पे वक्त बिताएंगे, रस्साकशी होगी, ग्लोबल मार्केट्स डिसाइड करेंगे, करेंसी डिसाइड करेगी, और तेजी और मंदी करने वाले दोनों की ट्रेडर्स की ताकत आजमाइश होगी। और इस वक्त बता दूं, इन सब संकेतों के बावजूद हावी तेजी करने वाले ट्रेडर्स, ये ध्यान में रखिएगा, वो इतनी आसानी से बाजार तोड़ेंगे नहीं।
अच्छा,
और एक संभावना पूरी बनती जहां खुलेंगे, थोड़ा नीचे होने के बाद वापस बाजार आपको रिवर्स दे, और एक बार सबके स्टॉप लॉस 11,000 के जो बने हुए Nifty पर, 27,000 के जो बने हुए बैंक Nifty पर, वो ट्रिगर हो, उसके बाद करेक्शन होना है तो हो। तो बड़ा करेक्शन एकदम से नहीं आएगा, बड़ा करेक्शन आने के पहले एक बार बाजार वापस ऊपर आएगा
तो दोनों तरफ के ट्रेड के मौके आज के बाजार में मिल सकते हैं।
100%।
और 9:08 पर एक बार फिर से चर्चा करेंगे, जब इंडिकेटिव एक्शन में लेवल्स फ्रीज होंगे तब तक एशियाई बाजारों की जो स्थिति है वो और साफ नजर आएगी। तब आपको बताएंगे कि ओपनिंग के बाद आपको Nifty बैंक Nifty पर करना क्या है। लेकिन एक चीज अनिल जी, आपने शुरुआत में सेक्टर्स कौन से बताएगा, प्लीज दोबारा बताइए।
सेक्टर्स नेगेटिव साइड पे फार्मा और metals, और पॉजिटिव में थोड़ा IT और OMC, oil marketing कंपनियों के शेयर।
Negative side of pharma metals और मैं IT और OMCs, और ये सेक्टर्स आप नोट कर लीजिए।
OMC इसलिए कि शायद अगर आपको वो रुपए को देख कर रहे हैं, रुपए के हिसाब से अगर रुपया कमजोर ना हो तो OMC, otherwise नहीं।
तो जो सेक्टर्स आपको बताए गए हैं उसको नोट कर लीजिए। फार्मा और मेटल्स नेगेटिव साइड पर, पॉजिटिव साइड पर IT और OMCs। और इन्हें नोट करना इसलिए जरूरी है क्योंकि कल भी इनफैक्ट हर रोज हम आपको सेक्टर्स बताते हैं, वहां पर वैसे रुझान दिखता है। कल बताया गया था कि oil and gas space action में रह सकता है, मजबूती दिखा सकता है, और NBFCs इन पर फोकस करिए, ये तेजी दिखा सकता है। और कल देखिए क्या दमदार तेजी Cholamandalam investment, Shriram transport finance जैसे स्टॉक्स में बनी है। देखिए आपको कल क्या बताया गया था और कैसा रुझान दिखा।
बैंकिंग शेयरों की बढ़िया दमदार तेजी के बाद NBFC share थोड़े पॉजिटिव साइड पर दिख रहे हैं, यहाँ पर मुझे लगता है थोड़ी और तेजी बन सकती है। आज सुबह जब हमने 8 बजे कमेंट्री दी NBFC, देख लीजिए आज दोनों NBFC chart top कर रहे हैं, एकदम नंबर 1 पे बैठे हैं दोनों ही।
दोनों NBFC से तेज है।
तो ये थी कल की स्ट्रैटेजी और आज भी स्ट्रैटेजी आपको मिली है इंडेक्स पर। और एक बार फिर से जैसे कि हमने बताया चर्चा करेंगे 9:08 पर, लेकिन अब बात करते हैं आज के स्टॉक ऑफ the day की।
तो आज का stock of the day, अच्छा
TCS, हाँ Buy साइड में है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि किसी भी भाव में आपको खरीदना है। देखिए एक चीज़ तो सबसे पहली बात TCS में आपको क्लियर कर दूं, नतीजे किसी भी लिहाज से खराब नहीं है। एक भी चीज़ ऐसी नहीं नतीजों में जिसको आप बुरा माने। लेकिन क्या ये नतीजे मुझे पता नहीं थे? बिल्कुल थे।
पता थे।
क्या ये नतीजे प्राइस में है? जी हाँ बिल्कुल है, क्योंकि अगर आज TCS 25 के फॉरवर्ड पी मल्टीपल पर ट्रेड कर रहा है, जबकि बाकी आपके इनके दूसरे जो IT industry के दूसरे स्टॉक हैं वो 15-16 के मल्टीपल पर है। तो TCS को इतनी भारी भरकम प्रीमियम जो मिल रही है वो इस प्राइस में है। क्या शेयर गिरना चाहिए? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या बढ़ना चाहिए? जी हाँ। कितना? ज़्यादा नहीं। 1900 1925 ये मेरे टारगेट हैं TCS के लिए।
अच्छा,
मेरी बहुत इच्छा है कि एक बार TCS 1850 के आसपास आए, 1850 1825 की रेंज में आ जाए, वो इच्छा ही रह जाएगी ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि वो रेंज में अगर किसी भी वक्त मौका मिले तो लपक लेना चाहिए TCS को बायबैक के लिए।
और तब खरीदें।
तो पहली बात तो ये कि अच्छे नतीजे और दूसरी बात बायबैक, ये TCS को गिरने तो देंगे नहीं। लेकिन 1925 के आसपास आते ही जो फंड्स हैं वो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि बेच के निकल जाएंगे, क्योंकि देखिए एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए 95 शेयर बायबैक में देना फायदे का सौदा है, उनके लिए एक्सेप्टेंस रेशियो बड़ा आएगा। लेकिन क्या वही एक्सेप्टेंस रेशियो FIs के लिए, घरेलू फंड के लिए होगा? जी नहीं। तो उनके लिए तो उन्हें तो वो कैलकुलेट करनी पड़ेगी ना, किस भाव में हम आज बेचें और किस भाव में हम बायबैक में टेंडर करें तो हमारे लिए कॉस्टिंग बराबर बैठती है। तो 1925 1950 की रेंज में आते हैं ना, फंड बेचना शुरू करेंगे, प्रॉफिट बुकिंग करना शुरू करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली वैल्यूएशन भी तो कोई चीज़ है, हमें आपको नहीं देखना, उन्हें तो देखना है। तो मेरा ये मानना है कि 1900 से 1925 आज की रेंज है, अगर आपके पास है, लिया हुआ है, एक बार 1925 के आसपास प्रॉफिट बुकिंग कर लें, वापस मौका मिले 25-50 रुपए नीचे आए फिर से ट्रेड कर लीजिए।
बिल्कुल मुनाफा वसूल कर ले तो खरीदे
किसी भी भाव का TCS अगर आपके पास रह गया और 95 शेयर आप अगर बायबैक में ऑफर करते हैं रिटेल शेयर होल्डर के तौर पर, तो भी नुकसान है नहीं।
तो भी नुकसान तो है नहीं।
तो इसीलिए मैं कहता हूँ बार बार कि देखिए जो लोग ट्रेड करना चाहते हैं ना दीपाली, उनको ये चीज़ समझनी चाहिए कि ट्रेडिंग कहाँ करने से आपको नुकसान नहीं होगा। और इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि स्टॉक में ट्रेड करने के बजाय Nifty बैंक Nifty ट्रेड करिए। सबसे कम रिस्क की Nifty है, उससे थोड़ा ज़्यादा रिस्क की बैंक Nifty है, उससे ज़्यादा रिस्क की स्टॉक्स है। लेकिन इस वक्त एक स्टॉक ऐसा है TCS जो आपको खरीद कर ट्रेडिंग करने का बेहतरीन मौका दे रहा है कि आप किसी भी भाव में एंटर कर लेंगे तो भी आप प्रॉफिट ले पाएंगे। ये कैश मार्केट के स्टॉक के लिए बोल रहा हूँ, वायदा कारोबार के लोट के लिए नहीं। अगर आप कैश में 95-95 शेयर लेकर ट्रेड करते रहें, अगर आपका ऊपर में बिक गया वापस नीचे में ले लिया तब भी ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं, डिलीवरी है तो है ही। तो TCS आज स्टॉक ऑफ the day है।
तो TCS stock of the day 1925 ये वो स्तर है जहां पर मुनाफा वसूली आप कर सकते हैं। नीचे मिले तो आज फिर से खरीदिए, नंबर्स के दम पर आज एक्शन स्टॉक में दिख सकता है।
टीम तैयार है, एक्सपर्ट्स तैयार है आपकी मदद करने के लिए। एक्सपर्ट्स हैं हमारे साथ राकेश बंसल, अविनाश गोरक्षकर और साथ ही कुणाल सरावगी। लेंगे आज की ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी उनके साथ। लेकिन उससे पहले ये बताना आपको जरूरी कि खबरें कहाँ हैं, एक्शन कहाँ है। तो हमारी पूरी रिसर्च टीम तैयार है, मानसी, पूजा, रजत, संदीप, सब लोग तैयार हैं आपको बताने के लिए। तो पहले शुरुआत पूजा आपके साथ की जाए, बताइए कौन से स्टॉक्स आज एक्शन में रहेंगे?
जी, आज पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस पर नजर रखिए। यहाँ पर खबर आ रही है कि कंपनी को पीएनबी और कार्लाइल ग्रुप में हिस्सा बिक्री का प्रस्ताव पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस को मिल चुका है और दोनों ही कंपनियां कुल 51% हिस्सा बेचेंगी पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस का। और इस खबर के चलते आज पीएनबी पर भी नजर रखिए, क्योंकि कंपनी की रकम जुटाने की योजना के जिस तरह से सुधार की प्रक्रिया चालू है बैंक की, ये काफ़ी अहम घोषणा होगी पीएनबी के संदर्भ में भी। तो इन दोनों ही कंपनियों पर आज नजर रखनी होगी। फाइजर, यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट घोषणा हुई है, दवा के दाम में फिलहाल कोई बढ़त नहीं करेंगे, ये कहना है। यूएस प्रेसिडेंट ट्वीट ने भी इस बात की जानकारी दी है और फाइजर के सीईओ का भी कमेंट आ रहा है और उनका ये भी कहना है, कंपनी का ये भी कहना है कि अगले 6 महीने तक फिलहाल दाम में बढ़ोतरी नहीं करेंगे। यहाँ आपको बता दें कि मई में डोनाल्ड ट्रंप ने दवा के दाम घटने के कुछ संकेत दिए थे, एक रूपरेखा तैयार की थी, लेकिन उसके बावजूद 1 जुलाई को कई सारी फार्मा कंपनियों ने दाम बढ़ा दिए थे, लेकिन फाइजर ने अपना ये निर्णय वापस ले लिया है और अब माना जा रहा है कि अब इसके बाद कई फार्मा कंपनी इस तरह की घोषणा कर सकती है। तो फाइजर पर नजर रखिए इस खबर के चलते। एक्सिस बैंक, यहाँ पर सीईओ पोस्ट के लिए 3 नाम शॉर्टलिस्ट कर लिया है बैंक की तरफ से और ये नाम आरबीआई को सौंप दिए हैं। इसमें आपको बता दें कि जो चर्चा हुई थी काफ़ी सारे नाम शामिल आ रहे हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा के पी जयकुमार का नाम भी के नाम पर भी विचार हुआ है। एसबीआई के एमडी बी श्रीराम का नाम भी सामने निकल कर आ रहा है। एक्सिस बैंक के डीएमडी वी श्रीनिवासन के नाम पर भी विचार किया गया है। तो ये कुछ 4-5 नाम हैं जिसका कि नाम सामने निकल कर आ रहा है और 3 नाम सौंप दिए हैं। कोल India, यहाँ पर खबर है कि 20 जुलाई तक कंपनी का रोड शो होगा। यहाँ पर हिस्सा बिक्री के लिए रोड शो किया जाएगा और 11-12 जुलाई को ये जो पहला रोड शो होगा ये मुंबई से शुरू किया जाएगा। तो कोल India पर नजर रखिए। और आखिर में बात करते हैं फोर्टिस की। 13 जुलाई को बैठक होगी जिसमें कि प्रेफरेंशियल शेयर्स के जरिए पूंजी जुटाने पर विचार किया जाएगा।
मानसी, आपके पास कौन से स्टॉक्स हैं?
जी बिल्कुल दीपाली, सबसे पहले तो मेरी तरफ से मिंडा इंडस्ट्रीज इस शेयर पर आज नजर रखनी होगी क्योंकि आज एक अहम दिन है मिंडा इंडस्ट्रीज के लिए। 2:1 बोनस शेयर्स जारी करने की आज एक्स डेट है, तो इस खबर के चलते इस स्टॉक पर आज नजर बनाएं। इसके अलावा इन्फोसिस, इस स्टॉक पर भी आज नजर रखनी होगी क्योंकि खबर आ रही है global investment giant BlackRock ने एडीएस में हिस्सेदारी घटाई है और हिस्सेदारी घटाकर 5% से भी नीचे की गई है। तो एक खबर है जिसके चलते इन्फोसिस पर भी अब नजर रखनी होगी। इसके अलावा दो कंपनीज जिनको नए ऑर्डर्स मिले और इसके चलते स्टॉक में हम एक्शन देख सकते हैं। एक तो कृधान इंफ्रा, एक केईसी इंटरनेशनल। कृधान इंफ्रा की पहले बात करते हैं, कंपनी की एसोसिएट कंपनी वीएनसी को एक ऑर्डर मिला है जिसके चलते आईजीआई एयरपोर्ट में कंस्ट्रक्शन कार्य इन्हें करना है। ये ऑर्डर 74 करोड़ का है और इस ऑर्डर के चलते कंपनी के शेयर में कोई हलचल देख सकते हैं, तो इस पर नजर रखनी होगी। और साथ ही केईसी इंटरनेशनल 1357 करोड़ के ऑर्डर्स मिले हैं, जिसमें 1234 करोड़ का ऑर्डर ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के कार्य के लिए है और साथ ही 123 करोड़ का ऑर्डर केबल बिजनेस में है। ये ऑर्डर्स मिलते ही KEC international American T&D EPC market में एंट्री कर पाए। तो ये एक खबर है जिसके चलते इस कंपनी पर भी आज नजर रखनी होगी। और अंत में बात करते दो ऐसी कंपनीज की जो कि ASM measure additional surveillance mechanism में के फ्रेमवर्क के तहत आई है। दोनों कंपनी है रैमकी इंफ्रा और वीमार्ट। इन दोनों कंपनीज को ASM mechanism के फ्रेमवर्क के तहत शामिल किया गया है। तो ये खबर है जिसके चलते इन दोनों कंपनीज पर भी आज नजर रखनी चाहिए।
जी, तो ये स्टॉक्स हैं जहां पर आपको ध्यान देना है। संदीप है हमारे साथ ब्रोकर हाउसेस की रिपोर्ट्स लेकर, उनसे जानेंगे रिपोर्ट्स, लेकिन दो जानकार भी हमारे साथ अब स्टूडियोज में हैं, राकेश बंसल हैं, कुणाल सरावगी हैं, उनकी ट्रेडिंग पिक्स पूछ लेते हैं। गुड मॉर्निंग आप दोनों को। कुणाल, पहले आप बताइए आज कौन से दो स्टॉक्स आप पिक कर रहे हैं?
दो नहीं दीपाली, चार हैं।
ज्यादा है
तो देखिए, पहला जो काउंटर है वो है,
ट्वीट देखा नहीं था क्या आपने ट्रम्प साहब को?
नहीं देखा है मैंने, उसके
<laughs> अच्छा, उसके तो शॉर्ट
तो ये
बावजूद भी
उसके बावजूद वाह, क्या कॉन्फिडेंस लेवल है, वेरी गुड।
खरीदारी की कॉल देने जा रहा हूँ
देखिए, पहला जो काउंटर है अनिल जी, ये है विप्रो, जिसमें कि ब्रेकआउट कल लेट आवर्स में आते हुए दिखा और मुझे लगता है कि विप्रो 276 तक चला जाएगा। 269 पर स्टॉप लॉस रखकर इसमें खरीद की राय है। दूसरा काउंटर होगा येस बैंक, जिसमें कि एक बहुत डिसाइसिव ब्रेकआउट देखा गया। मुझे लगता है कि बहुत ऊपर के लेवल्स येस बैंक में दिख सकते हैं। 376 के टारगेट से Buy करें, 365 पर स्टॉप लॉस रखना होगा। HDFC bank होगा तीसरा काउंटर, जिसमें भी कल ब्रेकआउट देखा गया था अंतिम क्षणों में और मुझे लगता है कि यहाँ पर 2160 के लेवल्स आते हुए दिखेंगे। 2132 पर स्टॉप लॉस रखकर इसमें खरीद की राय है। और अंतिम खरीद की राय है गैस अथॉरिटी गेल में, जो मैंने कल भी रेकमेंड किया था। 370 का टारगेट मेरा है, 360 पर स्टॉप लॉस रखकर खरीद की राय।
सारे Nifty के स्टॉक्स हैं तो मतलब आप गिरने नहीं देंगे Nifty को,
और सारे खरीदारी की तरफ,
लगता नहीं मुझे,
बिल्कुल भी नहीं गिरने देंगे।
मामूली सी गिरावट।
चलिए बढ़िया। बंसल जी कितने हैं आपके?
देखिए अनिल जी, मेरा भी सब Buy कॉल है। फिर मेरा कुणाल जी का और आपका नीला रंग जो है वो शायद दीपाली जी के लाल रंग पे आज भारी पड़ेगा।
कितने कितने सारे? हाँ हाँ बिल्कुल, कोशिश तो पूरी करेंगे।
पूरी कोशिश है।
<laughs>
तो मेरा पहला कॉल इंडेक्स का HDFC को खरीदें, 1900 का स्टॉप लॉस, 1997 का टारगेट। दूसरा Buy कॉल हैवल्स पर, हैवल्स को खरीदें, हल्की सी वीकनेस पे भी स्टॉक नीचे मिलता है, इसको Buy करें, 557 का स्टॉप लॉस, 595 का टारगेट। और लास्ट एक Buy कॉल ग्रेन्यूल्स पर, ग्रेन्यूल्स को खरीदें, 87.50 का स्टॉप लॉस, 99 का टारगेट।
तो इंटरेस्टिंग है। 7 कॉल्स मिली हैं राकेश और कुणाल की ओर से और सब के सब खरीदारी की तरफ हैं, तो नजर आएगी इन स्टॉक्स पे। लेकिन टीसीएस के नतीजों के बाद बहुत सारे ब्रोकर हाउसेस के रिपोर्ट्स आई हैं, उनका क्या व्यू है टीसीएस पर ये अब जान लेते हैं। संदीप के पास चलते हैं ब्रोकर हाउसेस के रिपोर्ट्स जानने के लिए। बताइए संदीप।
देखिए दीपाली, टीसीएस के नतीजों के बाद ब्रोकर्स की जो राय है वो बटी हुई है <clears throat> लेकिन आपको बता दें जो तेजी वाले जो बुलिश जो ब्रोकर्स हैं उनका पलड़ा आपको थोड़ा भारी नजर आएगा। सीएलएसए देखिए 2200 रुपए के टारगेट प्राइस दे रहे हैं, खरीदारी की सलाह उनकी ओर से बरकरार है, 2190 से टारगेट बढ़ाया गया है। मैक्वेरी ने आउट परफॉर्म रेटिंग कर दी है, न्यूट्रल से बढ़ा के अपग्रेड किया गया स्टॉक को 2015 रुपए का लक्ष्य दिया है। और जेफरीज की देखिए इन्होंने अपग्रेड किया है, Hold से Buy किया है, लेकिन टारगेट देखिए 1600 रुपए का था, उसे बढ़ाकर सीधे 2140 रुपए किया गया है। तो ये जो तेजी वाले ब्रोकर्स हैं उनकी ओर से अपग्रेड अगर आप देखिए तो काफी बड़ी इंटेंसिटी के आपको नजर आएंगे। हालांकि नोमुरा, सिटी, जेपी मॉर्गन ये कुछ ऐसे हैं जो कि रिड्यूस, Sell और न्यूट्रल की रेटिंग दे रहे हैं, लेकिन जेपी मॉर्गन में आपको बता दें न्यूट्रल रेटिंग है, 1840 रुपए का लक्ष्य उनकी ओर से दिया गया है। तो कुल मिला के देखा जाए राय बटी हुई है, वैल्यूएशन थोड़े से एक्सपेंसिव ऐसा रिपोर्ट्स मानती हैं, लेकिन अभी भी तेजी वाले जो ब्रोकर्स हैं उनका पलड़ा आपको थोड़ा भारी नजर आएगा। इंडसइंड बैंक की जहां तक बात है, जिसके कल नंबर्स आए थे, एसेट क्वालिटी में सुधार हुआ है, नंबर हमारे अनुमान के मुताबिक है। मेरे पास 6 रिपोर्ट्स हैं, उसमें से जो 5 रिपोर्ट्स हैं वो buy, out perform, overweight rating ऐसे टारगेट जो रेटिंग्स हैं वो देखने को मिली है। केवल यूबीएस ने न्यूट्रल की रेटिंग दी है। सबसे ऊपर का टारगेट आया है सीएलएसए की ओर से 2350 रुपए का, सिटी ने 2270 रुपए का टारगेट प्राइस दिया है, जेपी मॉर्गन 1975 और मैक्वेरी ने आउट परफॉर्म रेटिंग है 2100 रुपए का टारगेट प्राइस दिया है। तो कुल मिला के इंडसइंड बैंक के जिस तरह के नंबर्स आए हैं, जिनके ग्रोथ टारगेट्स हैं, उसको लेकर ज्यादातर ब्रोकर्स अब भी पॉजिटिव हैं। इसके अलावा आप देखिए टाटा मोटर्स, मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट है, इक्वल वेट रेटिंग है, 339 रुपए का उन्होंने टारगेट प्राइस दिया है। जेएलआर के जून के जो रिटेल और होलसेल बिक्री के आंकड़े आए हैं वो कमजोर है और ये जो ग्लोबल लग्जरी साइकिल है उसमें कमजोरी के इंडिकेशन दे रहा है, ऐसा मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट बता रही है। दो खपत वाले स्टॉक्स हैं, एक तो है क्रॉम्पटन ग्रीव कंज्यूमर, जहां पे मैक्वेरी ने आउट परफॉर्म रेटिंग दी है, 292 रुपए का टारगेट प्राइस है। इस साल की दूसरी छमाही में दो नए प्रोडक्ट से कंपनी लॉन्च कर सकती है और ग्रोथ अच्छी है, वैल्यूएशन बहुत अट्रैक्टिव है इसके। और दूसरा है एशियन पेंट्स, जहां पे डॉइश बैंक की रिपोर्ट आई है, Buy रेटिंग अब भी बरकरार है, 1600 रुपए का टारगेट प्राइस दे रहे हैं। थोड़ा सा जो क्रूड की कीमतें बढ़ी उसको ध्यान में रखते हुए जो ईपीएस अनुमान में कमी की गई है, लेकिन अब भी खरीदारी की लिस्ट में बरकरार है, 1600 रुपए का टारगेट प्राइस है। और आखिर में डिश टीवी पर आईडीएफसी सिक्योरिटीज की रिपोर्ट है, आउट परफॉर्म रेटिंग बरकरार है, 118 रुपए का लक्ष्य है। वो कह रहे हैं कि एक तो इन्होंने जो क्षमता विस्तार खर्च का अनुमान है उसे कम किया है और दूसरी बात मैनेजमेंट ने ये माना है कि जो आरपूस है, एवरेज रेवेन्यू पर यूजर, वो आगे भी उसमें सुधार जारी रहेगा। आपको ये डिस्क्लोजर भी दे दें, हमारी ग्रुप कंपनी है जिसके माध्यम से आप ये चैनल देख रहे हैं।
तो ये ब्रोकर हाउसेस की रिपोर्ट्स है, लेकिन इंटरेस्टिंग है इंडसइंड बैंक और टीसीएस पे रिपोर्ट्स और सीएलएसए इन दोनों स्टॉक्स पर काफी बुलिश है, क्योंकि सीएलएसए का टीसीएस पर 2200 का लक्ष्य है और इंडसइंड बैंक पर 2350 का लक्ष्य है। इंडसइंड बैंक पर इनफैक्ट एक राय ले लेते हैं। कुणाल, आज के सत्र के लिए क्या स्ट्रैटेजी होगी आपकी?
देखिए, अगर आप चार्ट पे स्ट्रक्चर देखें दीपाली, तो मुझे लगता है कि कुछ आपको यहाँ पे एक बार के लिए कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा और 1920 मुझे लगता है कि नीचे की ओर एक बहुत मेजर सपोर्ट एरिया है, तो 1920 के नीचे गया तो इसमें वीकनेस बढ़ेगी, लेकिन 1920 को अगर इंडसइंड बैंक Hold करता है तो मुझे लगता है एक बार के लिए 1980 2000 के लेवल्स भी इंडसइंड बैंक में आते हुए दिख सकते हैं।
ओके, 1980 2000 और 1920 Hold होना चाहिए, 1920 तो आज बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि नीचे खुलते तो 1920 Hold हो पाता है नहीं। और बंसल जी, आप बताइए टाटा मोटर्स आपका फेवरेट, मॉर्गन स्टैनली ने दिए 339 रुपये का लक्ष्य, क्या करें?
अनिल जी खरीद के ही चलना चाहिए स्टॉक को। और स्टॉक ने अनिल जी एक
260 265 की रेंज में मिलेगा?
नहीं, अनिल मेरे को लगता नहीं अनिल जी उस रेंज में आएगा स्टॉक।
हाँ।
इसका एक रीजन अनिल जी, अक्सर हम देखते हैं ना, जैसे काफ़ी एनालिस्ट जब स्टॉक को रिकमेंड करते हैं, ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर जाता है, फिर ब्रेकआउट फेल हो जाते हैं। तो ब्रेकआउट ऐसा नहीं है कि ऊपर के फेल होते हैं, नीचे के भी फेल होते हैं।
अच्छा,
अभी क्या हुआ था, स्टॉक ने 260 के अराउंड स्टॉक का एक अच्छा सपोर्ट था। जब टाटा मोटर के सीईओ ने कुछ नेगेटिव स्टेटमेंट दिया था, वो लेवल्स टूटे थे और उसके नीचे क्लोजिंग हुई थी। मुझे लगता है कि वो जो नीचे क्लोजिंग होके एक शेकआउट हुआ है और वीक हैंड स्टॉक से निकल चुके हैं। As of now Tata Motors के अंदर मुझे लगता है 262, 263 एक अच्छा बेस है। और सिर्फ अनिल जी पुल बैक में ये स्टॉक 295, 296 तक शॉर्ट टर्म में जाने का दमखम रखता है।
मतलब कॉन्फिडेंस हिला नहीं है बिल्कुल भी, कोई टेंशन
नहीं अनिल जी बिल्कुल नहीं रहा है। एक तो बड़ा बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग एक पैटर्न बना हुआ है नीचे। आप देखिए नीचे 260 एक सपोर्ट था, टाटा मोटर्स के सीईओ का एक स्टेटमेंट आया, स्टॉक उसके नीचे गया, एक दिन रहा, दो दिन रहा, उसके बाद वापस ऊपर आ गया।
नहीं।
तो that means वो जो सपोर्ट था वो एक टेम्परेरी एक शेकआउट था, वापस उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है और वीकेंड्स मार्केट से बाहर आ चुके हैं। और आप सोचें कि सिर्फ जैसे हम कहते हैं ना डेड कैट बाउंस, 295, 200, 300 रुपए के भाव तो सिर्फ बाउंस बाउंस में देखने को मिलेंगे।
चलो बढ़िया है, अच्छी बात है। और अविनाश जी, टीसीएस रिजल्ट्स कैसे देखे आपने और टीसीएस के शेयर पर क्या असर पड़ेगा और बाकी IT शेयरों पर भी?
नहीं, मुझे लग रहा है अनिल जी टीसीएस के नंबर्स काफ़ी बेहतरीन है। इनफैक्ट हमको लग रहा है कि on all fronts basically top line, EBITDA और जिस प्रकार से डिजिटल का कंट्रीब्यूशन हुआ है, हमको लग रहा है कि बहुत ही बेहतरीन नंबर आ गए मार्केट्स के अनुमान से ज़्यादा। इनफैक्ट एबिटा मार्जिन जो मार्केट एक्सपेक्ट कर रही थी वेज कॉस्ट और वीसा कॉस्ट के कारण थोड़ी सी दब जाएगी, उसके विपरीत मार्जिन्स में अच्छी स्टेबिलिटी मेंटेन की है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की काफ़ी सिग्निफिकेंटली बढ़ा है और हमको लग रहा है कि हालांकि रुपी का हेडविंड ज़रूर मदद किया है इस क्वार्टर में, आने वाले क्वार्टर्स में हमको लग रहा है कि जो यूएस के मार्केट्स का हेडविंड है वो पॉजिटिव रहेगा। तो करीबन अगर 6 to 12 months का नज़रिया ले तो मुझे लग रहा है कि ये शेयर ज़रूर कोई गिरावट में खरीदना चाहिए। हमारा नियर टर्म का टारगेट यहाँ पे 2100 रुपया है।
तो 2100 के टारगेट हैं टीसीएस पर, नंबर्स के बाद ये स्टॉक अच्छा एक्शन में आ सकता है। लेकिन गेल का तो आपने जिक्र किया था अभी, कुणाल आपकी Buy लिस्ट में भी शामिल है, लेकिन गेल के साथ साथ अदानी एंटरप्राइजेस पर आप एक राय दीजिए, क्योंकि यहाँ पर खबर है कि अदानी के जो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन के जो 30 शहरों में जो इनकी प्रेजेंस है उसके लिए अदानी एंटरप्राइजेस ने बिड किया है और कल ये स्टॉक बढ़ा भी था, तो इस स्टॉक के बारे में कुछ बताइए।
देखिए स्ट्रक्चर ठीक है दीपाली, नीचे के लेवल से हमने अच्छी रिकवरी आते हुए देखी पिछले 3 सत्रों में। इनफैक्ट 3 सेशंस पहले जब इसने 108 के रेजिस्टेंस को पार किया था तभी भी मैं इसको बहुत गौर से देख रहा था। 115 के आसपास इसमें एक बड़ा रेजिस्टेंस मुझे चार्ट पे नजर आता है। 115 पार हुआ तो फिर सीधा 132 तक के लेवल्स इसमें आते हुए दिखेंगे। तो मुझे लगता है कि आज अगर 115 के ऊपर ये खुलता है और उसके ऊपर टिक पाता है तो मुझे लगता है डेफिनेटली Buy करना चाहिए। 128 पहला टारगेट हो,
ओके, 128 तक के लक्ष्य के लिए अदानी एंटरप्राइजेज में करें खरीदारी। खरीदारी करने के लिए, एंट्री करने के लिए सही लेवल।
115 से ऊपर,
और नीचे में कहाँ लेना है? नीचे में नहीं लेना।
नीचे नहीं लेना जी।
अच्छा, 115 के ऊपर है। ये फॉर्मूला कैसे लगाते हो आप?
देखिए अनिल जी, क्या होता है कि जैसे अब 115 पर नीचे लेना चाहिए 104 के आसपास, जो कि बहुत नीचे है, तो 115 के ऊपर ब्रेकआउट आए तो ही लीजिए, यही ठीक है।
नीचे में भी तो कहीं ले सकते हैं। ओ, वो तो बहुत दूर है। ये ठीक है फिर तो आप सही कह रहे थे। ओके चलिए, तो ये हुई बात। अच्छा, पीएनबी हाउसिंग, ये कार्लाइल और पीएनबी दोनों मिलकर स्टेक बेचना चाहते हैं, 51% हिस्सेदारी। अविनाश जी जरा इस पे राय दीजिए, करना क्या है ये? अच्छा, ये हिस्सेदारी बिकेगी तो क्या प्राइस में बिकेगी? फिर ऐसे में क्या इस शेयर का अभी बढ़ना मुश्किल है? जिन लोगों के पास शेयर है वो बेच दें पीएनबी हाउसिंग के या रहने दें? सबको पता है बिकनी है, मतलब इसको करना क्या है ये बताइए।
ना अनिल जी, मुझे लग रहा है कि पीएनबी हाउसिंग का ये जो स्टेक सेल है वो काफ़ी समय से एक्सपेक्टेड था और हमको तो लग रहा है कि डील अच्छे खासे प्रीमियम पे होनी चाहिए। और इसके एक कारण ये है कि पीएनबी हाउसिंग ये एक टॉप 4 हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज में माना जाता है। Asset quality, loan book growth अगर हम देखें तो काफ़ी स्ट्रांग है। आगे आने वाले क्वार्टर्स में भी हमको लग रहा है कि जिस प्रकार का फोकस गवर्नमेंट का अफोर्डेबल हाउसिंग पे है, हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज में पीएनबी हाउसिंग डेफिनेटली अगर कोई प्राइवेट सेक्टर प्लेयर आता है, हालांकि अभी कहना मुश्किल है, लेकिन अगर कोई एग्जिस्टिंग प्राइवेट सेक्टर बैंक या एचएफसी इसमें स्टेक लेता है और कंट्रोल लेता है तो not only अच्छी बुक लेकिन ग्रोथ मोमेंटम काफ़ी स्ट्रांग रहेगा। तो मुझे लग रहा है कि नियर टर्म में तो कम से कम 1300 1350 का टारगेट और लॉन्गर टर्म में तो इसको कोई भी गिरावट में खरीदना चाहिए। ये न्यूज़ डेफिनेटली मार्केट्स को पसंद आने वाली है।
अविनाश, एक राय अपनी फोर्टिस पर भी दीजिए, हालांकि ये रेंज में ही फंसा हुआ है। आज फिर से खबर है कि 13 जुलाई को इनकी बोर्ड मीट है जिसमें फंड रेजिंग पर डिसीजन लिया जाएगा और साथ ही फाइनल बिडर का ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो सकता है। करना क्या चाहिए लेकिन फोर्टिस में?
ना I think Deepali, Fortis की अगर हम बात करें तो हमको लग रहा है कि ये जो डील है वो काफ़ी समय से पेंडिंग है। यहाँ पे जब तक कोई क्लैरिटी आती नहीं है तब तक स्टॉक एक छोटी रेंज में रहेगा। हालांकि एक बार डील फाइनल होती है तो उसके बाद जो बिडर होगा उसके हिसाब से मेरे ख्याल से मार्केट्स में ज़रूर एक बाउंस बैक ज़रूर आने की अपेक्षा रहेगी। हालांकि अभी भी काफ़ी ऐसे मुद्दे हैं, अकाउंटिंग इशूज़ है जहाँ पे पुराने प्रमोटर्स ने जो पैसा कंपनी से लिया है वो कैसे लौटाएंगे वो भी एक बड़ा इशू रहेगा। बट ओवरऑल हमको लग रहा है 135 140 में अगर कोई खरीदना चाहता है तो कम से कम 1.5-2 साल का नजरिया रखे। ये मेरे ख्याल से शॉर्ट टर्म में तो कोई प्रॉफिटेबिलिटी दिखाएगा ऐसा लग नहीं रहा है।
तो ये राय है फोर्टिस हेल्थ केयर पर। लेकिन आज कुछ और स्टॉक्स हैं जहां पर एक्शन रह सकता है, उसमें क्रॉम्पटन ग्रीव्स कंज्यूमर, इस पर राकेश एक अपना व्यू दीजिए। मैक्वारी की रिपोर्ट आई है, आउट परफॉर्म रेटिंग दे रहे हैं और 292 तक के टारगेट्स की बात कर रहे हैं और ये स्टॉक को आप काफी क्लोजली ट्रैक भी करते हैं फंडामेंटली भी, तो बताइए आज के लिए ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी क्या है आपकी?
देखिए दीपाली, ये मोर ऑफ अ इन्वेस्टमेंट वाला स्टॉक है, बेहतरीन स्तरों पर चल रहा है। जिन स्तरों पर चल रहा है वहां पर एक इमीडिएट सपोर्ट इसका अगर आप देखें तो 211 212 के अराउंड स्टॉक का सपोर्ट आता है। बेहतर तो होगा थोड़ा सा लंबी अवधि का नजरिया बना के स्टॉक को Buy करना चाहिए और अगर इस रिपोर्ट के चलते ट्रेडिंग के नजरिए से Buy कर रहे हैं तो 222 का एक स्टॉप लॉस लगाना चाहिए और ट्रेडिंग के नजरिए से ऊपर में 242 का एक शॉर्ट टर्म टारगेट रखना चाहिए।
ओके, ये क्रॉम्पटन ग्रीव्स पर राय है आपके लिए, खरीदारी करें। लेकिन एक और स्टॉक है जहां पर चार्ट्स देखने चाहिए, वो है केईसी इंटरनेशनल। कुणाल जी जरा देखिए चार्ट्स और बताइए इसके चार्ट्स किस तरह के दिख रहे हैं, क्योंकि इन्हें कुछ ऑर्डर्स मिले हैं 1357 करोड़ के। इस कंपनी को एक के बाद एक लगातार ऑर्डर्स मिलते रहते हैं। हालांकि स्टॉक थोड़ा ठंडा रहता है, लेकिन आज खबर ठीक है इसके लिए। तो क्या खराब बाजार में भी ये थोड़ा चल सकता है क्या?
संभावना पूरी है अनिल जी। मुझे लगता है कि देखिए सपोर्ट है 330 के आसपास, 337 का कल का भाव है और मुझे लगता है कि एक बार के लिए उछाल बन सकता है जो 370 तक इसको ले जा सकता है। यहाँ पर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है 324 का। अगर 324 के नीचे काउंटर गिरा तो फिर इसमें बड़ा करेक्शन आएगा, लेकिन 324 ये Hold करता है तो 370 तक की एक पुल बैक की प्रोबेबिलिटी दिखती है।
आइए अब आपको बता दें वो स्टॉक्स जो एक्शन में रहने वाले हैं। पहले ऑयल मार्केटिंग कंपनी के शेयर देखते हैं, रुपया कहाँ खुलता है वो नजर रखेंगे। अगर करेंसी मार्केट ज़्यादा कमज़ोर नहीं है तो ऑयल मार्केटिंग कंपनी के शेयरों में थोड़ी खरीदारी निचले स्तरों से आ सकती है, अगर नहीं कमज़ोर हुआ, क्योंकि कल थोड़े ही नीचे हो गए थे, तो ये थोड़ा सा देखना ज़रूरी है। अगर कोई ऑयल मार्केटिंग कंपनियों का शेयर खरीदना है तो जरा कुणाल जी देखिए चार्ट्स और बताइए कौन सा खरीदें, HP, BP, IOC। अच्छा आपके चार्ट में नहीं आ रहा तो मना भी कर देना, ऐसा मैं भी बहुत कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, खाली पूछ रहा हूँ आपको बस।
जी जी जी। देखिए अनिल जी, सबसे बेहतरीन चार्ट मतलब इन सब में अगर कंपेयर करें तो मुझे हिंदुस्तान पेट्रोलियम का HPCL का लगता है। उसकी वजह यह है कि HPCL ने 260 के ऊपर लगातार 2-3 सेशन से ट्रेड कर पाने में वो सफल रहा है। तो मुझे लगता है कि अगर रिकवरी बनी तो HPCL में बनेगी। बहुत कॉन्फिडेंस मुझे भी नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर रिकवरी आई तो 280 तक के लेवल्स इसमें आते हुए दिखेंगे। 280 का अगला रेजिस्टेंस है, मौजूदा भाव 268 का है।
ठीक है, तो 280 यहां तक जाने की कोशिश कर सकता है HPCL, इस पर फोकस रहेगा। लेकिन फोकस फार्मा स्टॉक्स पर भी रहेगा आज। और जो खबर अभी बता भी रही थी थोड़ी देर पहले पूजा कि फाइजर ने, डोनाल्ड ट्रंप का पहले ट्वीट आया जिसमें उन्होंने ब्लेम किया फाइजर को हायर प्राइसिंग के लिए, उसके बाद जो हाल ही में प्राइसेस बढ़े थे उसको रोल बैक किया है फाइजर ने। और कल हम थोड़ा सा मूड सुस्त देख भी रहे थे तमाम फार्मा स्टॉक्स का, लेकिन राय ले लेते हैं ग्लेनमार्क फार्मा पर, क्योंकि यहाँ खबरें भी हैं कि उन्होंने एक दवा लॉन्च की है India और नेपाल के मार्केट्स में। तो हालांकि ग्लेनमार्क के लिए उतने बड़े मार्केट्स नहीं है जितने कि यूएस हैं। स्टॉक हल्की बढ़त के साथ कल बंद हुआ था, लेकिन ये ध्यान में रखते हुए कि फार्मा के सेंटिमेंट्स थोड़े कमजोर आज हो सकते हैं, इसलिए बताइए कुणाल क्या करना चाहिए?
देखिए, ग्लेनमार्क का चार्ट ठीक ठाक है दीपाली, मुझे नहीं लगता कि कोई खास परेशानी चार्ट को देख करके लगती है। जब तक कि काउंटर 570 के लेवल्स को न तोड़ दे तो 570 पर सपोर्ट है और जब तक उन लेवल्स के ऊपर है मुझे लगता है ग्लेनमार्क ठीक ठाक है। अगर आज मामूली कमजोरी से भी खुलता है तो भी कोई खास परेशानी की वजह नहीं है। 570 के नीचे ही चिंता करनी चाहिए। इन स्तरों पर जिनके पास लॉन्ग्स है मुझे लगता है कि बने रहना चाहिए।
अच्छा है तो बने रहें, चिंता ना करें। चलिए अच्छी बात है। एक और स्टॉक है इन्फोसिस, जो बीच में एक आध दिन बड़ा तेजी से गिरा था और हम सब ढूंढ रहे थे हुआ क्या हुआ क्या, 5-6% गिर गया।
3 दिन लुढ़का था, 7%।
हाँ, और बाद में फिर 2 दिन और लगातार हैट्रिक मारी उसने गिरने की। अब आज समझ में आया गिरा क्यों। ब्लैक रॉक ने अपनी हिस्सेदारी थोड़ी कम की है वहाँ पे, एक बड़ा फंड है ब्लैक रॉक अमेरिका का। तो हमें डरना है क्या? इन्फोसिस जिनके पास है वो क्या करें? अविनाश जी जरा बताइए।
मुझे लग रहा है कि अनिल जी, अगर हम ऑपरेशनल परफॉर्मेंस इन्फोसिस का देखें तो हमको लग रहा है कि इस क्वार्टर में जो डॉलर गाइडेंस रहेगा, मार्जिन्स की इंप्रूवमेंट रहेगी, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। हमारे हिसाब से तो मेरे ख्याल से प्राइस ने मोर और लेस जो भी नेगेटिविटी पहले जो इश्यूज थे वो पूरी तरह से डिस्काउंट कर चुका है और हमको लग रहा है कि टीसीएस के बाद इन्फोसिस भी मार्केट्स को शायद एक पॉजिटिव सरप्राइज देने की क्षमता रखता है। तो मेरे ख्याल से अराउंड 1275 1300 में स्टॉक को खरीदना चाहिए। अगर मीडियम टू लॉन्ग टर्म नजरिया है तो हमको लग रहा है कि रुपया का जो हेडविंड है वो डेफिनेटली इन्फोसिस के फाइनेंशियल्स पे कहीं ना कहीं मार्जिन में इंप्रूवमेंट जरूर दिखाएगा। तो डेफिनेटली कोई शॉर्ट टर्म में घबराने वाली बात नहीं है, बट रिजल्ट्स के बाद थोड़ी और क्लियरिटी आएगी।
ठीक बात है, रिजल्ट देख लेते हैं। 13 तारीख ना, शुक्रवार सुबह सुबह आएंगे।
फ्राइडे।
आजकल इन्फोसिस का पता नहीं है।
पिछली बार तो पिछले क्वार्टर में तो उन्होंने शाम में दिए थे।
हाँ, बाजार बंद होने के बाद दिए थे ना।
हाँ,
मैनेजमेंट के साथ चेंज होने के साथ वक्त भी बदल जाता है। <laughs> किसी को सुबह जल्दी उठने की आदत है, किसी को रात को ज़्यादा लेट तक काम करने की आदत है। तो चलिए इन्फोसिस के रिजल्ट किस वक्त आएंगे वो भी हम पता लगा के बताने की कोशिश करेंगे। आएंगे शुक्रवार को, ये पक्का है। चलिए, और अच्छा टीसीएस को तो कल बहुत देर रात आए थे।
कल लेट आए मैं
ये कहीं मुहूर्त निकाल के
हाँ, टीसीएस
यूजुअली
तो नहीं लाते हैं अनिल जी रिजल्ट?
पॉसिबल है, कोई बड़ी बात नहीं, हिंदुस्तान में सब कुछ पॉसिबल है। लेकिन आइए देख लेते हैं और कौन से स्टॉक्स है जहां पर आज ट्रेडिंग के लिहाज से मौके आपके लिए बनेंगे।
5:30।
रजत हमारे साथ हैं ब्रोकरेज हाउस की ट्रेडिंग टिप्स लेकर। बताइए रजत।
बिल्कुल, एक कॉमन स्टॉक बताता हूँ। पहले तो जो आईडीबीआई कैपिटल और चॉइस ब्रोकिंग के रडार पर है वो है अरविंद, जिसमें खरीदारी की जा सकती है।
हाँ हाँ,
आईडीबीआई कैपिटल मान रहा है 423 का लक्ष्य रखें, खरीदारी करें, 404 के आसपास का एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए। और चॉइस ब्रोकिंग मान रहा है 426 तक जा सकता है, लेकिन स्टॉप लॉस आपको 399 के आसपास लगाना होगा। चॉइस ब्रोकिंग की एक और पिक है कॉक्स एंड किंग्स, कैश में खरीद सकते हैं इसको, 235 का टारगेट है और 205 ये एक स्टॉप लॉस लगाकर चलिए, पोजिशनल कॉल समझ कर चलें इसे। और एक है आईडीबीआई पे मैरिको, जिसमें वो बोल रहे हैं कि 361 तक जा सकता है, इसमें ट्रेड पॉजिटिव करें, तेजी बनाएं 345 के एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ। दो कैश, आज कैश मार्केट में कॉल ज्यादा आ रही है। AIA engineering, ये एक्सिस सिक्योरिटीज के रडार पर है, 1640 का टारगेट है, 1595 का स्टॉप लॉस। और एक है DCM Shriram, 362 का टारगेट है और 347, ये एक स्टॉप लॉस लगाकर चलना होगा।
ओके, तो ये हैं वो स्टॉक्स जहां पर रहेगा आज एक्शन ब्रोकरेज हाउस के दम पर। लेकिन मजे की बात यह है दीपाली की देखिए सारे experts, Bansal ji, brokerage house, Kunal ji, हाँ अभी तो कल की वजह से मूड किसी का ख़राब नहीं हुआ, बस अच्छा है ये मूड बरकरार है।
सब खरीदारी की कॉल है।
और एक अच्छी बात यह भी कि SGX Nifty में कोई ऐसा बड़ा पैनिक वाला मामला नहीं है, ठीक है, थोड़ी कमजोरी है और डाउ फ्यूचर भी थोड़े ठीक हो गए, तो चलिए कमज़ोर है मतलब डाउन है, आउट नहीं है।
निचले स्तरों से तो थोड़ा संभला ही है।